हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज हम जिस MOVIE के बारे में बात करने वाले हैं उस MOVIE का नाम है agent forty seven. ये MOVIE एक गेम पे आधारित है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबाएं और इस चैनल को बड़ा बनाने में मदद करें।
MOVIE के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है तीन गाड़ियां कहीं जा रही होती हैं और उनके ऊपर रिमोटली कोई अटैक करता है। पहले वाले गाड़ी को बॉम्ब से उड़ाया जाता है, दूसरे वाले गाड़ी को गन से और लास्ट वाले गाड़ी को जाने देता है। और उसके बाद जब वो गाड़ी अपने डेस्टिनेशन पे पहुंचती है और उसमें से जो आदमी निकल के अपने सेफ जोन में जाते हैं और वहां जाकर देखते हैं उनके आदमी मरे पड़े हैं और वैसे ही पीछे से कोई मारता है। तो जब वो आदमी मुड़ कर देखता है पीछे तो agent forty seven बैठा रहता है। फिर वो आदमी और agent forty सेवन में कुछ बात होती है और जो इंफॉर्मेशन agent forty seven को चाहिए होता है वो उसे मिल जाता है। उसके बाद वो वहां से जाने लगता है। तभी पीछे से वो आदमी वेपन रखा हुआ डोर खोलता है और देखता है बॉम्ब पहले से ही फिट किया हुआ है और ब्लास्ट कर जाता है। तभी बहुत सारे एजेंट कहीं से निकल के आने लगते हैं। agent forty सेवन भी तैयार रहता है और सबको मारते हुए आगे बढ़ता है। तब सिंगापुर का सीन दिखाया जाता है और सिंडिकेट के हेडक्वार्टर में बैठे एक आदमी कुछ कर रहा होता है और किसी से बात कर रहा होता है और कहता है उस लड़की को जल्दी से ढूंढो उस एजेंट से पहले। तभी बर्लिन का सीन दिखाया जाता है और एक लड़की कुछ देख रही होती है फटे हुए पेपर को जोड़ के। तभी एक लेडी आकर उसे कुछ फाइल्स देती है देखने के लिए और फिर वो लड़की उस लेडी को एक आदमी का फोटो दिखा के कहती है कुछ मिला इसके बारे में। तब वो लेडी कहती है माफ करना, बिना नाम पता का कुछ कह नहीं सकती इसके बारे में। और फिर वो लड़की उठकर वहां से चली जाती है। और फिर बस का सीन दिखाया जाता है, वो बस में ट्रैवल कर रही होती है और फिर अपने डेस्टिनेशन पहुंचने के बाद वो बस उतर कर चल देती है। तभी एक आदमी भी वहीं उतरता है और उसके पीछे चल देता है। और जब वो जा रही होती है तब उस रास्ते में अजीब अजीब आवाज सुनाई देती है उसे और फिर वहां से वो चल देती है। तभी कहीं होटल में agent forty सेवन को दिखाया जाता है और वो अपने सामान के साथ रूम में जाता है और अपने वेपन केस को खोलता है और एक लैपटॉप पे उस लड़की को तलाश करने लगता है। तभी दूसरी तरफ वो लड़की को दिखाया जाता है, उसका नाम कैटिया रहता है। वो रूम में अपने आके लॉक करके अपने वॉल पे लगे नोट्स को देखते रहती है और कुछ मेडिसिन लेके वहीं सो जाती है। तभी फोर्टी सेवन को दिखाया जाता है, वो अपने लैपटॉप पे उस लड़की को ढूंढ लेता है। तभी ढूंढने के जस्ट बाद फोर्टी सेवन को एक कॉल आता है चाइना का। वो उसे बताती है उसने भी उस लड़की को ढूंढ लिया है। तभी उस कैटिया को दिखाया जाता है और उसे सपना आते रहता है। वैसे ही वो उठकर मैप देखने लगती है। तभी सैंतालीस उसके रूम में आता है, पर कैटिया टेरिस से भाग रही होती है।
तभी agent forty seven उसके रूम में वहाँ के स्टफ देख रहा होता है और उसकी नज़र मैप पे पड़ती है और वो समझ जाता है। तब दिखाया जाता है काटिया स्टेशन पे आ रही होती है। वहाँ उसकी मुलाकात वही आदमी से होती है जिसे सिंडिकेट ने भेजा होता है। उसका नाम जॉन रहता है और उसे मनाने लगता है उसके साथ चलने के लिए। झूठ बोलकर agent forty seven तुम्हें मारने आया, पर वो विश्वास नहीं करती है। तब agent forty सेवन की नज़र केटिया और जॉन पे पड़ती है और वो गोली चलाने लगता है जॉन पर। तब जॉन केटिया को कहता है विश्वास करो और कहीं जाके वेट करने को कहता है। और फिर जॉन और agent forty सेवन के बीच गन फाइट स्टार्ट हो जाती है, पर जॉन agent forty सेवन से बचकर केटिया से मिलता है और किसी गाड़ी में बैठकर भागने लगता है। तब फोर्टी सेवन भी पीछे से आ रहा होता है। गाड़ी के कुछ दूर निकलने पर एजेंट एक मस्त शॉट लगाता है और उस गाड़ी के ड्राइवर को मार देता है। तब वो दोनों गाड़ी में से निकलकर यू एस एम्बेसी के पास जाते हैं और गन फायर करते हैं अपने आप को अरेस्ट करवाने के लिए। दूसरी तरफ सैंतालीस भी अपने आप को अरेस्ट करवाता है। उसके बाद सैंतालीस से पूछताछ की जाती है। तब सैंतालीस भी बातों बातों में अपने आप को छुड़वा लेता है और वहां खड़े गार्ड को मारता है और बेहोश कर देता है। दूसरी तरफ अलार्म की आवाज़ सुनकर जॉन भी सामने वाले ग्लास को तोड़ देता है और वहां से भागकर केटिया के पास पहुंचता है और फिर दोनों एक पुलिस की गाड़ी में भागते हैं और ये सब सैंतालीस देख अपनी स्नाइपर से निशाना लगाता ही है पर मार नहीं पाता है। तब सैंतालीस किसी ऊंचे वाले बिल्डिंग पे जाता है और गाड़ी के ग्लास पे एक गोली मारता है पर वो भाग निकलते हैं। इसके बाद होटल का सीन दिखाया जाता है जहां जॉन और केटिया रुके हुए होते हैं। तब केटिया जॉन से पूछ रही होती है क्या जानते हो, मुझे सब बताओ। तब जॉन झूठ बोलता रहता है। वैसे ही एक कॉल आता है। जॉन कॉल उठाने के बाद भागता ही रहता है। वैसे ही सैंतालीस अंदर आता है और उसे गोली मारकर मार देता है और केटिया को एक हाथ मारकर बेहोश कर देता है और उसे लेकर चला जाता है। दूसरी तरफ वही आदमी को दिखाया जाता है हेडक्वार्टर में बैठकर एक आदमी से बात करते रहता है केटिया के बारे में। फिर दिखाया जाता है कैटिया को होश आता है और सैंतालीस बोल रहा होता है कैटिया से, तुम्हें पता है मैंने तुम्हें क्यों नहीं मारा? क्योंकि मैंने तुम्हें मारने का डिसाइड नहीं किया है, पर वो मगर मार देगा तुम्हारे फादर को ढूंढने के बाद। तब कैटिया कहती है तुम क्या जानते हो मेरे फादर के बारे में? तब सैंतालीस कहता है जितना तुम जानती हो उतना ही, और उसे टच करने को कहता है अपना हाथ। तब कैटिया उसका हाथ पकड़ती है तो उसे पास्ट का सब कुछ दिखाई देने लगता है। ये सब जानने के बाद कैटिया agent forty seven को कहती है मेरा हाथ खोलो, पर agent forty seven कहता है तुम्हें अभी बहुत कुछ सीखना है, तुम्हारे पास ज़्यादा समय नहीं है, और कहता है खुद खोलने को, और जाके एक जेट मशीन को ऑन करता है। तब कैटिया भी अपने आप को खोल लेती है अपना पावर यूज करके, और जब बाहर आती है तो वहां से तो देखती है forty seven वहीं खड़ा रहता है, उसका वेट कर रहा होता है। तब कैटिया कहती है मुझे पता नहीं था कि ये एक टेस्ट है। तब forty seven कहता है सब टेस्ट है, और वहां से जाने लगता है। तब सिंडिकेट के सोल्जर आते हैं उन दोनों को मारने के लिए। तब forty seven यहाँ भी कहता है उसे अपना एबिलिटी यूज करने के लिए और उन दोनों को बचाने के लिए। दरअसल ये भी टेस्ट forty seven ले रहा होता है कैटिया का। उसके बाद कैटिया बताती है कब कौन सा सोल्जर कहाँ होगा, और तब forty seven सबको मारते हुए आगे बढ़ते रहता है। तभी कैटिया को अचानक से जॉन फिर मिलता है और वो पता चलता है कि वो सिंडिकेट के लिए काम करता है। उसके बाद forty seven और जॉन में लड़ाई स्टार्ट हो जाती है और जॉन forty seven पे भारी पड़ने लगता है। तभी कैटिया आके एक गोली चलाती है, पर वो गोली जाके ग्लास पे लगती है। तब जॉन कहता है तुम चुक गई। तब forty seven कहता है ये कभी नहीं चुकती है। फिर जॉन जहाँ खड़ा रहता है वहीं ग्लास विंडो ब्रेक करता है और जॉन के आदमी अंदर खींचे चले जाते हैं उस जेट इंजन के पावर के कारण। तब ब्लास्ट होता है और forty seven कैटिया वहां से चले जाते हैं। और बाहर आने के बाद कैटिया पूछती है ये कैसे पॉसिबल है मरने के बाद। तब forty seven बताता है ये सब सिंडिकेट की एक्सपेरिमेंट का कमाल है। और फिर forty seven कैटिया से उसके फादर के बारे में पूछता है। तब कैटिया उससे कसम लेती है तुम उसे कुछ नहीं करोगी। ये सब कहीं दूर से एक वैन में बैठा आदमी सुन रहा होता है कि वो सिंगापुर में है। तब एक सीन दिखाया जाता है कि एक आदमी बाथ टब में मरा पड़ा है और फोन बज रहा होता है। तब एक एजेंट कॉल उठाता है और उस कॉल पे डायना कहती है उसे कि सिंगापुर में तुम्हारी जरूरत है। फिर दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि जॉन वहीं होटल में पहुंचता है जहां forty seven ने उसे गोली मारा और वो कुछ ढूंढ रहा होता है। तब उसे पता चलता है कि वो जो खोज रहा होता है वो उसे मिल चुका होता है और एक कॉल करता है उसी सिंडिकेट में उस आदमी को और बताता है कि वो सिंगापुर में है। और फिर forty seven और केटिया को सिंगापुर के एयरपोर्ट पे दिखाया जाता है। वहीं forty seven वहां से ड्रेस बदल कर निकलता है और केटिया को भी कहता है तुम्हें भी इन कैमरों में से बच के निकलना होगा। और फिर केटिया बच बचाते वहां से निकलती है और देखती है forty seven एक गाड़ी में उसका वेट कर रहा होता है और फिर वो जाके बैठती है वही गाड़ी में और फिर एक होटल में वो दोनों जाते हैं। और अगली सुबह उन पे अटैक होता है, forty seven सबको मारता है और वो वहां से फिर चल देते हैं और जाके लिटविंको यानी केटिया के फादर से मिलता है। और दूसरी तरफ वो सिंडिकेट के लोग भी सत्तावन को देखते हैं कैमरा में और जॉन और दूसरे को भेजते हैं लिटवेंको को लाने के लिए। लिटवेंको कहता है तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था। तब केटिया पूछती है आपने मुझे क्यों छोड़ दिया। तब लिटवेंको कहता है कि हमने तुम्हें छोड़ा कि तुम जिंदा रह सको। तब उसकी नज़र सत्तावन में पड़ती है तो वो कहता है मैं तैयार हूँ मरने के लिए। तब केटिया कहती है आप गलत हैं, हम जान गए हैं कि हम कौन हैं और क्या हैं। तब पता चलता है सत्तावन केटिया का भाई। वैसे ही वहाँ गन फायरिंग स्टार्ट हो जाती है। सत्तावन लिटवेंको और केटिया को प्रोटेक्ट करते हुए वहां से दोनों के साथ भागता है और जाके एक गाड़ी में बैठ के उन लोगों के साथ निकल रहा ही होता है कि सामने जॉन खड़ा रहता है दूसरी गाड़ी में और फिर रेस चेजिंग का सिलसिला स्टार्ट हो जाता है और केटिया की एबिलिटी के हेल्प से वो उनसे पीछा छुड़ा लेता है और टनल से बाहर सिटी में आ जाता है। और फिर सत्तावन के गाड़ी पे हेलीकॉप्टर से अटैक होता है। वो चारों तरफ से अटैक कर गाड़ी को वहीं हैंग कर देते हैं और जब वो सब नीचे की ओर आते हैं तब सत्तावन बाहर निकल कर गोलियां चलाने लगता है और एक जबरदस्त गन फाइट स्टार्ट हो जाती है। और फिर लिटवेंको और केटिया भागने लगते हैं। तब सत्तावन उनके पीछे उनके साथ भागने लगता है। तभी लिटवेंको को गोली लग जाती है। वो सत्तावन को कहता है केटिया को यहाँ से लेके भाग जाओ। तब सत्तावन लेके चला जाता है और तब सीन शिफ्ट होता है और जॉन को दिखाया जाता है। वो लिटवेंको के साथ बैठा रहता है और उसे पूछ रहा होता है एजेंट कैसे बनाते हैं और उसे टॉर्चर भी करता है पर वो नहीं बताता है। और दूसरी तरफ ये सब देख रहा होता है वो आदमी भी बैठकर और तब वो आदमी अपने रूम से बाहर निकलता है और जाने लगता है। तभी दिखाया जाता है सत्तावन भी ये सब देख रहा होता है और किसी चीज की तैयारी कर रहा होता है। फिर वही आदमी जो उनका बॉस रहता है वो आके कहता है बस करो जॉन और उसे बाहर भेज देता है। और फिर लिटवेंको से वो पूछने लगता है मुझे बताओ एजेंट कैसे बनाते हैं, वो नहीं बताता। वैसे ही सत्तावन की आवाज आती है तो वो आदमी कहता है सत्तावन हमारे सिस्टम में कैसे आया। तब सत्तावन को दिखाया जाता है वो कहीं से बात कर रहा होता है और डील करता है, कहता है तुम गलत आदमी से पूछ रहे हो, नेक्स्ट जनरेशन एजेंट तो वो लड़की है जिसे तुम सिर्फ लिटवेंको तक पहुंचने का जरिया समझ रहे थे। तभी केटिया को दिखाया जाता है वो एक हेलीकॉप्टर में बैठी रहती है और सामने वाले बिल्डिंग में जाके हेलीकॉप्टर सहित घुस जाती है। उसके बाद उन लोगों को मारने लगती है। दूसरी तरफ उनका बॉस जॉन और लिटवेंको के साथ टेरेस पे जा रहा होता है और दिखाया जाता है फायर फाइटर के ड्रेस में सत्तावन ऊपर आ रहा होता है। और जब वो सब लिटवेंको के साथ उसके ऑफिस में जाते हैं वहीं सत्तावन बैठा रहता है और फिर जॉन और सत्तावन में फाइट स्टार्ट हो जाती है और सत्तावन जॉन को मार देता है। तभी कैटिया आती है और सत्तावन से पूछती है वो कहाँ है, तो सत्तावन कहता है वो रूफ पे है और वो दोनों रूफ की ओर बढ़ने लगते हैं और आगे बढ़ते हुए वहाँ के गार्ड को मारते हुए पहुंचते हैं रूफ पे और गन फाइट भी स्टार्ट होती है। बहुत सारे गार्ड आते हैं और वो उन सबको मारते हुए बढ़ते हैं और उनका बॉस और लिटवेंको को लेके हेलीकॉप्टर में जा रहा होता है और वो दोनों देख रहे होते हैं। और दूसरी तरफ हेलीकॉप्टर में लिटवेंको इनहेलर को प्रेस करता है और वो एक बॉम्ब रहता है जो सत्तावन उसे दिया हुआ होता है और तभी हेलीकॉप्टर ब्लास्ट करता है और वो दोनों देखते रहते हैं हेलीकॉप्टर को गिरते हुए। तब सैंतालीस डायना को कॉल करता है और बताता है टारगेट टर्मिनेटेड कंफर्म, और कॉल काट के देखता है कि कैचिया उस पे गन तान के खड़ी रहती है और बोलती है तुमने ऐसा क्यों किया। तब सैंतालीस कहता है ये तुम्हें फ्री करने के लिए और एजेंट प्रोग्राम को बंद करने के लिए था। और जब वो जाते रहते हैं तब उनके सामने सैंतालीस का हमशक्ल आता है, वो अड़तालीस रहता है। तब वो दोनों गोली चलाते हैं और MOVIE का the end हो जाता है। वैसे ही।